की बुनयादें किम चीजहों पर हैं और भारत की बुनयादें किस चीज method भारत रिखियों कि मनजले किस तरह करता जा रहा है आफ पस्ती्यों की किस तरह जाते जाऩ से में अप्रूफ करूं आपके सांथ उप और और आपके सार्ड ड्रामा क्या हुआ है। आज आपके दादा जिन्दा होते तो मैं उनके गले मिलके रोता आज है। दूर है दूसरा हिसा आपके और किस ने किया क्या एक्सपाइटीज थी उसकी जिसनी के पजाब को डिवाइट किया गया। और फिर एक मैं ठीक है तूनेशन थियोरी थे आपके वह हिंदू हैं हम मुसल्मान हैं आप मुसल्मान ही बन जाते हैं आप मुसल्मान हैं आप इसलाम से खुश हैं जो पाकसान के अंदर इसलाम है। चब्वी साल पाकस नाइटीन फोडी सेवन के बनने से चब्वी साल पहले आपने एक कांसिटूशन लिखा है। और फिर एक साल बाद उसको जैनल जैवाग आप ने सिस्प्रेंट करते हैं। सर एक जैनलिस्ट हैं उन्होंने लिखा कि अगर हमारे जो बुजर्ग हैं वो अलामा एकबाल की बातों में ना आये होते तो आज लाहूर में भी जो डॉलर है वो 83 का होता। देखें बातें किस पे आदे ना आने जाए देखें जियात्ती ये की गई है कि एक खलत खाब दिखाया गया है आज भी एक हमारा लीडर आक्सपोर्ट ग्रेजुएट फिर वही नारा लगा रहा है पाकिस्तान का मतलब क्या ला इलाह इलाला पता ही नहीं उनको इसका है भी अगर पाकिस्तान का मतलब ला इलाह इलाला तो पिर इसको इसलमिक कंट्री बनाते ना या फिर चालीस हजार वहां पे मदरसे बनाए हैं नमाज किसी को तरजमे के साथ नहीं आती फिर हर गली के अंदर 6-6 मस्जदें और एक दूसरे को काफर कह रहे हैं फिर उन्हीं मस्जदों के अंदर आपके जूते चोरी हो रहें उन्हीं मस्जदों के अंदर लोते चोरी हो रहें पंके चोरी हो रहें तो पाकिस्तान का मतलब क्या है ला इला इनको बता तो देते हैं अगले दिन आपकी एक MNA है Member of National Assembly, उन्होंने Assembly के अंदर खड़े होगे कहा कि सिर्फ गोश्ट खाने के लिए कंट्री बनाया था ये बताए तो सही न आपने इसलाम क्या किया या इसलाम के साथ क्या किया ये इसलाम है ये आपने शेरों के नाम के उपर फिरके बना दिये हैं ब्रेल भी फिरका ब्रेल भी ब्रेल जो है वो ब्रेली जगा है भारत के अंदर द्यो है अब आपका नादरा करने रैकट बता रहा है कि आपने इस अर्मी चीफ के पीछे लगे उसकी बीवी के और उसके बच्चे के उसको प्रूव करना कि यह यह क्या बात शीया तो फिर क्या है यह मुसलमान नहीं है यह कैसे बाते करें फिर कहते हैं तरकी नहीं कर रहे और शको शुभात की बैस के उपर तो यह दरह की मैं पूरा सेग्मेट करूँगा आपके साथ यह 25-30 मिनिट का बताऊंगा आपको कि हमारी हमारी बन्यादों में पथर जो रखे हैं वो पथर आपको निकालने पड़ेंगे आपने तीन तिनों के अंदर तीन मैनारिटी के आर्जो यह यह आप इसलाम को समझ ही नहीं सके आप ने फिलास्फी को समझने की कोशिश ही नहीं की आपने 40,000 मदरसा तो बना लिया है लेकिन आपको पता ही इसलाम क्या चीज़ है आप सिरफ इसलाम को कारोबार और एक शरारत की ताउर पे इस्तमाल कर रहे हैं अफसोस क मुझे यह बताएं कि म Mister मैंने मुझे याद आता है को जंके बारे में इसलाम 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 बढ़ा जयता है जंक यह हालते जंक के ंदर भी आपने ना किसी बजुरक बच्चे खवातिन पो आद नी लगारा है किसी सरजब्स रसब्स द्रफ्थ को नहीं काटना किसी दूसरे मज़ब की अबादतगा को जा के वहां नुक्सान नहीं बोजाना तो जब हालते जंग में इसलाम ये कह रहा है तो यह जो मार रहे हैं minorities को किसी का बच्चा है किसी का बाप है वो तो आप यह कर रहे हैं यह रोजे रखके कर रहे हैं तो यह आर्जू यह मैं धोका हुगा यहां और उसमें कोई action भी नहीं होगा पाकस्तानियों कि भी सेफ नहीं है मर रहे है कीडों मकौरों की तरह मैंने आपको पिस्री दवा बताया ऐसा आपकी जिंदगी की वैलियों तो पहले बनाए नहीं है पाकस्तान तो बने ही नहीं है आपने सिरफ एक लूट मार का एक आपने का भी हम इधर कर दो हम लूट मार करें अपना वो लूट मार करें मैं आपको बताना चाहूंगा 1948 में आपने दो बिलियन डालर अमरीका से करजा मागने की कोशिश की डिफेंस के चकर में 1948 में प्रूफ के साथ आगरे साथ सेग्मेंट करूंगा के 1948 में आप क्या आज भी आप वही कर रहे हैं जो आप 1948 में कर दें आप विसकंदर मित्वा आयूब खाने जो बुन्यादे आपकी रख दी हैं आप उनसे आगे निकली नहीं सके उनको कुरों ने डिफाइन कर दिया मिल्कुल ऐसे यह मगर सार आप जो फाइनेंस मिनिस्टर हैं वो कह रहे हैं कि आएम एफ के बागार रहना सीखना होगा मता महां से तो हट गया लेकिन नवाज शरीफ साओधियरब जा रहे हैं और सुनने में यह यह आ रहा है कि शायद आप उनके क्योंके तालुकात हैं साओधियरब से साओधियरब में तो शायद वो कुछ लेकर आजे हैं वहां से देखें आरतु मेरी नजर में आई-म-फ सिरफ चाहिए थे आपके जो रूलिंग एलीट है उनके बच्चों की ट्यूशन फीस्ट है और जो उनके पाकसान को तो नहीं चाहिए पाकस्तान में तो देखें न मलक बोस्तान है आपके जिन्होंने आपने मुझे आपने मैसेज भी किया था जो आपको जो मनी चेंजिस की यू हो लिए चाहिए अरना तो पाकसान के अंदर तो फॉल्ड का इतना पैसें आप तो शोके ना अफगानस्तान आपने कितना बेचा है आपने दैशल करदी कितने बेची हैं, सोचें तो से हैं कभी आप. और आपने बिलियर्स बनाए हैं. सारी दुनिया को बेवकूब बनाए. आपने योरप को भी, अमरीका को भी, मिडल इस को भी, जिहाद है. ये है, ये है. है बड़ा बैचा थे बहुत बैचा और असका रखा प्राइब आपके लोगों की सारा है पता हैं को हमारे मिस्टर हैंसम ने है कि दुबई में सबसे ज़्यादा प्रापर्टी का पाकसान यह लिए पता है आपको सब पता है आप वैसे मजाग करते हैं आप मजाग करते हैं आई एमफ चाहिए सिर्फ बच्चों डालर चाहिए होते ना लंदन में ट्यूशन फीसें रुपयों में इतनी जाएंगी तो रुपाउंट जाएंगी तो यह 5,000 लोग हैं ज़नों पाकस्तान को एक एर गमाल बना रखा लिए उनकी जरूरत है आई एमफ वरना पाकस्तान को जरूरत नहीं है आप देखें तो सहीं ना आपके डिफेंस की प्रापर्टी कहां जा रही है आपकी टिम हॉर्टन कहां जा आपके 5 Star hotel होटों में कमरा नहीं मिलता है आप कहते हैं आपको सब्सक्राइब कुछ आपको पैसे देगा दिए और ने थोड़े बहुत पैसे दिए खुछ बच्चों को पता चला उनकी ट्विशन फीसें दी जाए पूरी दे दी आपने लंदन में थोड़े के पैसे तुम्हां दी है आप सार इंडिया इंडिया में जो आर्मी चीफ्स होते हैं उनके आम से घर होते हैं मेजर गौरावारिया ने अभी अपनी एक वीडियो में दिखाया और हमारे उन्होंने चैलेंज किया के पाकिस्तानी यहां मालों के दिखा देगा मेजर साथ को सलूट करूंगा जिन्होंने वो वीडियो बना के 22 क्रोड लोगों को कहा है यह देखो यह कहा है और वह मामूली वीडियो नहीं है मैंने सेब कर ली अपनी आर्काइज में उसको देखें वो क्या उन्होंने जर्नल लक्षमन सिंग रावत का उन्होंने कहा है फिर उनका लड़का जर्नल विपन सिंग रावत एक फैमिली के दो आर्मी जर्नल और गेट देखा था जिसको मेजर साथ खोल के अंदर गए वो ड्राइंग रूम देखा था उसके बाद उसके उपर मेरी डिसकेशन हुई अमेरिका के अंदर तो मैंने कहा जो कौमे होती है उनको लेगिसी अपनी की खायश होती है लोगों को करेक्टर की खायश होती है जो हमारे अंदर नहीं है काश काश हमारे अंदर आती है मैं इसका एक मसाल देना चाहूँगा मेरा एक बहुत बड़ा मेरा एक पाकिस्तानी दोस्त था बहुत अच्छा बिरोक्रेट था वो कह इस बंदे के साथ मैं गया था वो पाकस्तान का प्राइमनिस्टर था उसने दिन में दो बीस बीस हजार डालर के सूट चेह लिए वो भी प्राइमनिस्टर काश काश वो वीडियो मेजर नावत की हर इंसिचूशन में हर अफसर को दिखाए लेकिन यह नहीं यह नहीं होगा न मैं इसके इस पर भी केस पेश करूँगा 1958 के अंदर अयूब खान साब आये थे उन्होंने पाकस्तान के साथ क्या किया था आज जो कुछ भी हो रहा है किसकी बुर्यादें अयूब खान साब रहे हैं चाहे वो प्लार्ट हो चाहे वो बैरिया हो कुरॉप्शन के नए बाब उन्हों थरीक के निकाले थे जर्वन ऐकास्सार इमरान को कहना है कि मैं उक्टोwa तक इन्तजार करने को तैयार हूं अगर ये कोई रोडमैब दे दे तो क्या इमरान खान खुर कोई रोडमैब नहीं दे सकते तो एंठों दे दियरो लाहर के जलसे-वो रोडमैप तो दिय ज्काने भूझा